हेलो दोस्तों क्या हाल चाल है उमीद है आप सब बढ़िया होंगे मैं काटून वाला आप लोगों का अपने चोटे से चैनल पर स्वागत करता हूँ आज अपने साथ जुड़े हैं एक बहुत बड़े यूट्यूबर मैं तो यू कहूंगा यूट्यूबर की यूट्यूबर इस भाई की फैन फॉलोविंग इतनी तगड़ी है बंदा अगर इलेक्शन में भी खड़ा हो जाए ना तो इलेक्शन के पहले ही रिजल्ट आ जाए और वो जीच जाए वो भी दो इस्टेट का सीम बन जाए एक साथ जैसे बॉलीवोड का बास्चा एसार के है वैसे ही हमारा भाई यूट्यूब इंडिया का बास्चा है तो गाइस प्लीज वेलकम दब बिगश्ट यूट्यूबर आफ एशिया कैरी मिननाटी तो कैसे हैं आप ले कैरी भाई वेलकम टो अबर चैनल ठैंक यू भाई और कैरी भाई कैसे हो बस बढ़िया और आप बताओ आप कैसे हो एकदम बढ़िया कैरी भाई मेरे को नाए एक डिफ्रेंस दिपता है आपकी ओल्ड वीडियोज में और गेंग्स ओफ वासिपूर में क्या गेंग्स ओफ वासिपूर में जो गालियां थी अटलिस्ट सेंस तो बनाती थी कोई ना मैं बताओं आप इतना अच्छा कर रहे हो इतना बढ़िया कर रहे हो आपको ऐसा बहुत लोग जरूर बोलते होंगे उनकी बातों को सीरियसली मतले न ये बात तो मैं खुद जानता हूँ कि मैं बढ़िया नहीं कर रहा अरे भाई आप तो सीरियस हो गए आइम जट जोकिंग बट आइम नॉट जोकिंग मैं हनत करता हूँ रात भर व्यूज आते हैं जाट भर अरे भाई डिमोटिवेट मत हूँ व्यूज आएंगे तुम्हें एक दिन भर भर के व्यूज आएंगे हैं सच्ची हां मुच्ची मैं ना आपके लिए एक चीज लायाँ ये क्या एक पर्ची अरे पढ़ो तो एक बार ले ले मेरा भला होगा तेरा कैसा लगा बिल्कुल इस गानी की तरह हाई हाई होई होई बतो बजी बतो बजी मतलब मतलब बिल्कुल वायाद हाँ मैंने जब आपके वीडियोज देकी थी न तब मुझे भी ऐसा ही लगा था ये सब चोड़ो बट कैरी भाई कॉंग्रेचुलेशन फॉर्टी मिलियन सब्सक्राबर्स थेंक्यू यार थेंक्यू बस आप लोगों का प्यार है क्या प्यार इदर आओ मुझ पर भी दिखाओ ना यार थोड़ा प्यार कब तक ऐसे दो-तीन हजार व्यूज से कम चलेगा कैरी भाई पहले आपकी चैनल का नाम हुआ करता था स्टेल्थ फिर्ज आप लोगों को स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा यार ये क्या था एक चोटा लेटर, एक बड़ा लेटर जब मैं 10-12 साल का था तब मैंने ऐसी लिख दिया ताकि थोड़ा अट्रेक्टिव लगे, थोड़ा कूल लगे ऐसा लग रहा है, पासबर्ड को यूजर नेम रख दिया भाई अगर ऐसा पासबर्ड होना तो कोई हैक नहीं कर पाएगा चैनल हम सब का एक एमबैरिसिंग, इमेल आइडी वगेरा होता है जो बच्पन में रखते हैं हम लोग आपका कुछ था ऐसा, अबे यार मतलब है तो, लेकिन मुझे कहना चाहिए या नहीं मेरा था, और एक्चुली वो आइडी अभी भी मेरे पास है उसका नाम था, मुठल123 वो मतलब पता नहीं मैंने क्यों रखा जब मैं पहली बार जीमेल पर आइडी बना रहा था मैंने सोचा उसमें टेस्ट करता हूँ क्या हुआ था, उस ताम शायद जीमेल नया नया आया था मैं लिख रहा था, आजे123, नागर123 बहुत सारे बनाए, वो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा था फिर मैंने लिख दिया, उठल 123, फटाक से उसने ले लिया आप अपनी मीम्स देखना पसंद करोगे, मैं मना करूँगा, तो तू मान जाएगा नहीं, मैं फिर भी नहीं मानूँगा, मैं तो दिखाऊँगा ये देखिए मैंने मुझे को रूलाया, सारी जिंदगी इनोंने मेरा तबाया वीडियो की राके पूरे देश का गूल खाया मुझे लगता है, मैं एक अंजीर हूँ और ये हाथ है, तो मैं इनकी कीर हूँ आप उसे भर रातेक मेरा फूल तो महों ग commander ईक झाल जिवालों की दो रूना पी जलानी है अपो बहुँ को खातुट परने तो मैंने ही मिटानी है एने-ने ही मिटानी, जिम्मेदारी ने ही तो जानी, परस्टाचारी मैंने ही संभाली...? अरे भाई साब बहुत गजब, बहुत बढ़िया काम किया है तुने, थैंक यू, बस कॉपी राइट मत मार देना, तू तो गया बेटे, एक और मीम है आपके लिए, अच्छा है, तू केसे हैं आप लोग, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं, ता मैन, ता लजंड, केरी मिनाटी, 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 केरी मिनाट तक मैं काफी साग था की वीडियो हट चुकी है इतनी पूरी एक्टिंग इतनी पूरी एक्टिंग क्यो यह नहीं यह नहीं यह यह नहीं वे यह कौन है वे बॉट तुम लग देख रहे हो कितना टैनेंट है इस गंडाल्प में इसने खुद मनमोहत साइबर कैफे में जाकर चार घंटे तक यह बक्चोदी पेली है ओ पह भटेगा तक लए ट्रांस्वार्मर हो रहा है ऐसे लाइने सुनके कुरंग सा जानवर प्रभावित होता है वो सुनकर सुर और ताल दोनों बोलते हैं बाब भुटे बाब तो है यह क्या लिखा है जिसकी रोठी उसकी बोटी आज कटेगी बेहन क्या बात है यार चलो आपकी ओडियंस हस तो मेरे ही पंचिस पर रही है कहरी भाई अपनी लाइफ का कोई थग मूमेंट बताओ थग मूमेंट हाँ एक बार ना क्या हुआ मैं कहीं जा रहा था मैं उस टाइम बहुत जल्दी में था तो मैं एक लड़के से टकरा गया तो वो लड़का अकड़ने लगा पहने उसको बोला हाई सॉरी यार उस टाइम ना मैंने मास्क पहना हुआ था मैंने उसको sorry बोला तो उसने sorry accept नहीं किया और मुझे उल्टा सीधा बोलने लगा फिर क्या हुआ? फिर क्या मैंने अपना mask खटाया तो मुझे देखकर shock हो गया और बोलने लगा अरे कैरी मिनाटी, big fan, big fan प्लीज एक selfie ले लो फिर मैंने उसको बोला निकल लावड़े पहली फुरसत में निकल कैरी भाई, आप अपनी वीडियो में इतनी गाली बकते हो आपके मुमी बापा कुछ नहीं बोलते देखो भाई, ना बाप बड़ा ना भाईया सबसे बड़ा रुपया जब पैसा आता है ना तो कोई कुछ नहीं बोलता मैं तो बोलता हूँ आप भी बको गाली वह अधार वीडियो चलेगी 100% नहीं भाई, हम गाली बके तो येलो डॉलर हो जाता है आपका नहीं होता हाँ यार, हो जाता है इसलिए तो मैंने असलील गालियां देना कम कर दी भाई, मेरा एक परसनल सवाल था क्या? आपकी कोई गल्फरेंट है क्या? नहीं भाई, मैं इन सब चीजों से बहुत दूर रहता हूँ आप उन से दूर रहते हैं कि वो आप से दूर रहती हैं? भाई, अपन को जरूरत नहीं है इन सब चीजों की अपना हाथ जगनात भाई, कमाल के बंदे हो यार तुम वो तो मैं हूँ भाई, एक बात तो है, आपके करियर में असल बूम टिक्टॉक रोष्ट करने के बाद ही आया है बात तो सही है इधर आपने टिक्टॉक रोष्ट किया और अधर कुछ दिन बाद टिक्टॉक की बेहन हो गया उस टाइम आपको गालिया तो बहुत पढ़ियोंगी गालिया? अरे बे सुम्मार गालियां पढ़ियां बाहर तो बाहर वाले मेरे रिष्टेदार और मेरे फ्रेंड्स तक ने मेरे मा रखी थी मैं उन लोगों को बता बता के ठक गया के भाईया मेई बज़ा से टिक्टॉक नहीं गया सरकार ने हटाया है उसको वो लोग नामान है अनपढ़ गवार जाहिल गई के पता है अब मुझसे क्या बोलते हैं क्या के भाई ते आत्पाम जोड़ें इंस्टाग्राम को रोष्ट मत कर जीओ अब हम मर जांगे तो गाईज वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं कैरी भाई अपने स्टाइल में सब्सक्राइब करने के लिए बोल दो ना अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और अगर नहीं पसंद आई तो मेरी कादिरी लाइक कर दो यार और जो सब्सक्राब बटन है उस पर तुम हाथ पैक के मारो या लाक मुझे नहीं पता क्लिक हो जाना चाहिए बस और घंटा दवाना मत भूलना हाँ तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बबाई